असम के सीएम हेमंत बिस्व शर्मा ने बड़ा फैसला लिया है। विधानसभा में नमाज पढ़ने की मिलने वाली छुट्टी, जो दो घंटे की छुट्टी मिलती थी, उसमें बदलाव किया है। असम विधानसभाओं ने गुरुवार को एक विधेयक पारित किया, जिसके तहत मुस्लिम विवाह और तलाक का सरकार के साथ पंजीकरण अनिवार्य होगा। इस कानून का उद्देश्य मुस्लिम महिलाओं और पुरुषों के अधिकारों की रक्षा करना और बाल विवाह को खत्म करना है, यह सरकार की तरफ से कहना है। 1945 के पुराने असम मुस्लिम विवाह और तलाक पंजीकरण अधिनियम का स्थान लेगा। पहले असम विधानसभा में नमाज पढ़ने के लिए दो घंटे की छुट्टी मिलती थी, जिसको सैयद सादुल्ला ने उन्नीस सौ सैंतीस में शुरू की थी। सरकार ने इसको बदलने का फैसला लिया और सरकार ने इसको बदल दिया। असम विधानसभा में शुक्रवार का नमाज के लिए ब्रेक देने की ब्रिटिश कालीन नियम था और ब्रिटिश कालीन नियम को खत्म करने का फैसला किया। अब से मुस्लिम विधायकों को शुक्रवार को नमाज पढ़ने के लिए कोई ब्रेक नहीं मिलेगा। यह फैसला असम विधानसभा के अध्यक्ष विश्वजीत डेमरी की अध्यक्षता में हुई एक बैठक में लिया गया। assam vidhansabha के अध्यक्ष विश्वजीत डेमरी की अध्यक्षता में हुई एक बैठक में यह फैसला लिया गया। सभी विधायकों ने इस फैसले का समर्थन किया। भाजपा विधायक विश्वजीत फुकन ने बताया कि यह एक सर्वसम्मति से लिया गया फैसला है। उन्होंने कहा कि भारत में ब्रिटिश काल से ही असम विधानसभा में हर शुक्रवार को नमाज के लिए ये ब्रेक दिया जाता था। दोपहर 12 बजे से दोपहर 2 बजे के बीच दो घंटे का ब्रेक होता था। इसमें मुस्लिम विधायक हर शुक्रवार को नमाज अदा करते थे, लेकिन अब इस नियम को बदल दिया गया है और अब कोई ब्रेक नहीं दिया जाएगा। अगर बात की जाए विधानसभा की टाइम की, तो सोमवार से गुरुवार तक असम विधानसभा का समय सुबह साढ़े नौ बजे से शुरू होता है और शुक्रवार को सुबह नौ बजे से शुरू होता है, ताकि नमाज के लिए दो घंटे का ब्रेक दिया जा सके। हालांकि चूंकि इससे बदल दिया गया है, इसलिए अब से विधानसभा हर दिन सुबह साढ़े नौ बजे से अपना कार्य शुरू करेगी।